साल दो हज़ार उनतालीस का समय, जहां अब तक पृथ्वी के हालात बद से बदतर हो चले थे। वातावरण से ऑक्सीजन लगातार घटते हुए इतनी ज्यादा कम रह गई कि अब तो कोई बिना सेफ्टी मास्क के बाहर तक नहीं निकल सकता। बड़े बड़े जंगल्स तो खत्म हुए ही, ऑक्सीजन की कमी से अब तो कोई पेड़ पौधा तक नहीं बचा। शहर के शहर तबाह हो चुके हैं, निन्यानवे प्रतिशत आबादी ऑलरेडी मारी जा चुकी है और जो थोड़े बहुत लोग बचे भी थे वे भी ऑक्सीजन मास्क के सहारे खुद को बचा पा रहे हैं। अब यहाँ से हमें डेरियन नाम का एक इंजीनियर दिखाया जाता है जो कि अपने bunker के ऊपर के सोलर प्लेट्स को साफ कर रहा था। वही वो साथ में ही अपने बूढ़े पिता के साथ रेडियो पर कांटेक्ट में भी था, जो कि अभी पास की ही एक बुक स्टोर में गए थे ताकि अपने लिए किताबें ढूंढ सकें। मगर चूंकि ऑक्सीजन वातावरण में थी नहीं तो लकड़ियां और दीवारें काफी ही कमजोर हो चली हैं और इसी कारण अब वो सीधा छत में जा फंसा था। यहाँ उसका ऑक्सीजन टैंक तो लीक हो ही रहा था, साथ में फंसा होने से वो खुद भी नहीं हिल सकता और अब धीरे धीरे उसका दम घुटने लगता है। वही अब उनकी चीखों को सुन डेरियन भागकर उनके पास आता है, जहाँ वो अपने पिता को बचाने के लिए पहले उन्हें नीचे से खींचता है, मगर वे फंसे हुए थे तो वो ऊपर जा उनके पैरों से उन्हें ऊपर खींचने लगता है। मगर अब तक काफी ही देर हो चली थी और उसके पिता ने सांस न आने से दम तोड़ ही दिया। तो यहाँ से दुखी डेरियन अपने पिता को वापस से bunker मिला अपनी पत्नी Maya और बेटी Zora को सब बताता है कि कैसे उसके पिता नहीं रहे। दरअसल डेरियन एक इंजीनियर रहा था तो Maya एक फार्मर थी और उन्होंने साथ में मिल इस bunker को बनाया जिसमें कि वे ऑक्सीजन को स्टोर कर सकते थे। वही अंदर ही पौधे उगा वे खुद के खाने का इंतजाम भी कर पाए। सो वे बाहर से काम की चीजें अंदर ला सुरक्षित रहते हैं और इसीलिए ही अब तक वे सरवाइव भी कर पाए। अब डेरियन बताता है कि कैसे उसकी माँ की कब्र यहाँ से आठ किलोमीटर दूर मौजूद है और उसके पिता की आखिरी इच्छा थी कि वो भी उनके पास ही दफनाए जाएं, तो वो अपने पिता को लेकर कल वहीं जाएगा। अब शुरू में Zora ऐसा करने से मना कर देती है क्योंकि बाहर बचे हुए लोग ऑक्सीजन टैंक और खाने पानी के लिए एक दूसरे को मार रहे हैं। मगर डेरियन कहता है कि पिछले तीन सालों में उन्होंने बाहर किसी और इंसान को जिंदा नहीं देखा, तो ऐसा भी हो सकता है कि वे तीनों ही आखिरी बचे हुए जिंदा इंसान हो और वो कल सुबह अपने पिता को दफनाने निकल जाएगा। अब रात को जब दोनों ही माँ बेटी सो चुके थे तब डेरियन अकेला ही bunker की मशीन चेक करता है और पाता है कि अब तो उनके पास सिर्फ दो ही महीने की ऑक्सीजन बची है अगर वे तीन लोग यहाँ रहे, जिसे कि जान डेरियन काफी ही चिंतित था। वही उसने इसके बारे में अपनी पत्नी और बेटी को भी नहीं बताया ताकि वे दोनों पैनिक ना करें। अब अगली सुबह डेरियन दोनों से गले मिल गुड बाय बोलता है और फिर ऑक्सीजन मास्क पहन अपने पिता को दफनाने निकल पड़ा था। वहीं Zora को उनकी फिक्र थी तो वो लगातार रेडियो से अपने पिता से बातें किए जा रही थी और वो कहती है कि उसके पिता उसके लिए हीरो है और वो उन्हें याद भी दिलाती है कि कैसे जब सब कुछ नॉर्मल था तब उसके पिता डेरियन ने ही सबसे पहले ये रिपोर्ट दी थी कि पृथ्वी से ऑक्सीजन लगातार खत्म हो रही है, मगर सरकार समेत किसी ने उनका भरोसा नहीं किया और इसलिए ही उन्होंने सबसे पहले ये bunker बनाया और उसमें ऑक्सीजन स्टोर की, जो कि उनके अब इतने सालों बाद तक भी काम आ रही है।
जब बाहर के लगभग सारे इंसान मारे गए। अब कुछ देर बाद डेरिन का सिग्नल मिलना बंद हो जाता है तो Zora उनके लौटने का इंतजार करने लगती है, मगर उसे पता नहीं था कि ये इंतजार कितना लंबा हो जाएगा। और धीरे धीरे डेरिन को गए पांच महीने बीत चुके हैं और उस दिन के बाद से ना तो वो वापिस ही आए और ना ही उनका कोई मैसेज ही आया। यहाँ Maya और Zora दोनों किसी तरह से सरवाइव कर रही हैं। वहीं उन्हें इस bunker की मशीनरी के बारे में डेरिन ने ऑलरेडी सब कुछ समझा रखा था, तो अब वे खुद ही उसकी मेंटेनेंस करती। वहीं वे समय समय पर बाहर जा अपने काम की चीजें भी ले आती, जहां bunker में काफी ही सेफ सिक्योरिटी लॉक भी लगा हुआ है, जिसे कि सिर्फ पासकोड और एक फिजिकल कार्ड से ही खोला जा सकता है। वहीं Zora को तो अभी तक उम्मीद थी कि डेरिन कहीं ना कहीं जिंदा जरूर से होगा और एक दिन वापस आ ही जाएगा, मगर उसके उलट Maya ने मान लिया था कि उसका पति डेरिन अब तक मारा जा चुका है। वहीं वो चूंकि एक फार्मर भी है तो वो हर रोज बाहर जा कुछ बीज बो देती, जिसे कि उसे पता चल सके कि अगर oxygen की मात्रा वातावरण में बढ़ती है तो वे बीज फिर से उग सके। वहीं डेरिन के ना होने से Maya अपनी बेटी को भी सिक्योरिटी सिस्टम और bunker की मशीन के बारे में सब समझाती कि इसे रिपेयर और मेंटेन कैसे रखना है। जहां आज भी जब Zora कहती है कि वो अपने पिता को ढूंढने उसी कब्रिस्तान में जाना चाहती है तो Maya उसे डांट कर मना कर देती है, ये कहते हुए कि वो ऐसा ऑलरेडी कई बार कर चुकी है, मगर उसे वहाँ कोई नहीं मिला था। अब अगले ही दिन जब वे दोपहर को बाहर निकल bunker की बाहर से मेंटेनेंस कर ही रही थी कि अब सरप्राइजिंगली उन्हें दो और इंसान अपने ही bunker की ओर आते हुए नजर आते हैं। यहाँ उन्होंने पूरे चार साल बाद अपने अलावा किसी और जिंदा इंसान को देखा था, तो वे एक पुरानी कार के पीछे छुप जाते हैं ये देखने के लिए कि उनका मोटिव है क्या, क्योंकि दोनों के ही पास हथियार थे। वहीं पास आ सरप्राइजिंगली दोनों ही अजनबी उनके bunker में घुसने का प्रयास करने लगते हैं, जो कि काफी ही अजीब था, क्योंकि उन्हें कैसे पता चला होगा कि यहाँ कोई रहता भी है, और उन्हें तो bunker की मेन गेट का भी पता था कि एंट्री कहाँ से होगी। यहाँ दोनों ने देख ही रही थी कि गलती से उनसे आवाज हो जाती है, जहाँ उन दोनों में से एक मेंबर जिसका कि नाम टेस है अब उन्हें देखने आती है, तो वहीं उसका दूसरा पार्टनर लुकस छत पर चढ़ता है ताकि वे वहां से अंदर जाने का रास्ता ढूंढ सके। वहीं नीचे टेस पाती है कि गाड़ी के पीछे तो कोई भी नहीं, और जब वो लुकस को बताने जा ही रही थी कि उसके पीछे से Maya उस पर वार कर अब अपनी बेटी के साथ bunker में वापस आ ही जाती है, तो वहीं टेस बाहर ही रह गई थी। और अब Maya रेडियो से दोनों से ही पूछने लगती है कि वे हैं कौन और उन्हें इस bunker का पता कैसे चला, जहां से अब टेस उसे बताने लगती है कि वे कोई खतरा नहीं बल्कि वे तो एक दूसरे शेल्टर होम से यहाँ आए हैं जो कि यहाँ से थोड़ी ही दूरी पर है। वहीं वहाँ उनके अलावा पच्चीस और सर्वाइवर्स छिपे हुए हैं, जहाँ पे इतने सालों बाद उनका एयर फिल्टर सिस्टम फेल होने लगा, जहाँ उनके इंजीनियर्स के पास इसका कोई इलाज भी नहीं था और वे इसी के लिए इधर उधर घूमने लगे। और वहीं रास्ते में उन्हें डेरिन मिला था, जहां डेरिन ने उन्हें बताया कि उसका एयर फिल्टर सिस्टम अच्छे से काम कर रहा है और उसी ने उन्हें इस bunker के बारे में बताया है। तो वे दोनों यहाँ आ गए ताकि वे डेरिन का बनाया एयर फिल्टर देख सके और उसी की कॉपी अपने bunker में बना सके। यहाँ टेस अपने बारे में भी बताती है कि कैसे वो भी पहले डेरिन के साथ ही एक इंजीनियर थी, वहीं उसे तो माया और Zora का नाम भी पता है। यह माया को अब भी उन पर भरोसा नहीं था, क्योंकि डेरियन ने कभी भी किसी टेस नाम की कोवर्कर का उसके सामने जिक्र नहीं किया। मगर Zora अब अपनी माँ से लड़ने लगती है कि उन्हें उन दोनों को अंदर आने देना चाहिए और क्या पता उनकी मदद करने से उस bunker में मौजूद 25 लोग मारे जाएं। वहीं माया कहती है कि मगर इसका क्या प्रूफ है कि ये दोनों सच बोल रहे हैं और कहीं भी अंदर आ इस bunker को अपने कंट्रोल में ना ले लें। मगर Zora के अनुसार अगर टेस इस सिस्टम की कॉपी बना सकती है तो वे साथ मिलकर इसे अपग्रेड भी कर पाएंगे। सो अब यहाँ से सेफ्टी के लिए माया बाहर दोनों को ही अपने हथियार फेंकने को कहती है और उनके हाथ ऊपर कर उन्हें बैठा देती है, जहाँ से वो खुद गन के साथ बाहर आ अब दोनों के ही हाथों को पीछे बांध देती है और उन्हें बताने लगती है कि अब वो उन्हें अंदर ले जाएगी और टेस उनके एयर फिल्टर को देखकर ऑब्जर्व कर सकती है। वहीं से ज्यादा वे उनसे और कुछ उम्मीद ना करें। मगर अब जब वो उन्हें अंदर ले जा ही रही थी कि दोनों का ही एक और साथी माइक गन के साथ भागता हुआ आता है और यहाँ से खुद पर अटैक होने का अंदेशा पा माया और Zora दोनों मिलकर माइक पर गोलियां चलाती हैं, जिसमें से कि कुछ गोलियां माइक को लग भी गई थी। मगर इसके बावजूद अब वो माया के ऊपर टूट पड़ता है। सो माया यहाँ माइक को अंदर कैद कर अब बाकी दोनों को बाहर ही छोड़ देती है और फिर से दरवाजे बंद कर देती है, जहां दोनों ही माँ बेटी ने घायल माइक को भी एक कुर्सी से बांध दिया था ताकि वो उन पर अटैक ना करे। तो वहीं बाहर से टेस एक्सप्लेन करती है कि उनके साथ ही माइक को कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हुई होगी और जब उसने माया को उन्हें बांधते हुए देखा तो उसे लगा होगा कि वो उन दोनों को मार रही है, इसलिए उसने उन पर अटैक किया। मगर अब माया को उन पर बिल्कुल भी भरोसा न था कि वो कभी भी दरवाजा नहीं खोलने वाले। तो दोनों अभी ही यहाँ से हमेशा के लिए चले जाए, जिसे कि सुन अब टेस भी गुस्से में कहती है कि चाहे कुछ भी हो जाए वो डेरियन की मशीन को पाकर ही रहेंगे। जहाँ वे चाहते थे कि माया प्यार से समझ जाए, मगर अब उन्हें जबरदस्ती से ये करना ही होगा। जहाँ से अब वे पहले खुद की रस्सियां खोलते हैं और फिर एक ड्रिल मशीन लेकर bunker के दरवाजे को ही काटने लगते हैं। तो वही अंदर माया और Zora घायल माइक का इलाज कर रहे थे कि कहीं वो गोलियां लगने से मारा न जाए, और तभी उनका सिस्टम अलार्म बजने लगता है कि कोई उनके दरवाजे को डैमेज कर रहा है। वहीं अब वे कैमरे से भी कुछ भी देख नहीं पाते क्योंकि वहां तो टेस ने ऑलरेडी टेप्स लगा दी थी और अब दोनों ही ड्रिल मशीन से दरवाजे को भी काट रहे थे। मगर माया के पास इसे रोकने का एक तरीका था और अब वो एक पुरानी मशीन को निकाल दरवाजे से इलेक्ट्रिक शॉक दे देती है, जिससे कि बाहर की ड्रिल मशीन जल गई थी। सो गुस्से में टेस अब छत पर जा bunker के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ने लगती है, जिससे कि अब bunker का भी Oxygen लेवल लगातार नीचे गिरता जा रहा था। सो दोनों ही माँ बेटी अपने Oxygen टैंक वाला मास्क लगा अब अपने अपने कामों में लग जाती हैं। जहां माया सिस्टम को अपग्रेड कर रही थी तो Zora गन पॉइंट पर माइक को संभाल रही थी कि कहीं वो खुद को छुड़ा ना ले और उन पर अटैक ना कर दे। वहीं अब तो चूंकि अंदर Oxygen भी कम होने से माइक का दम घुट रहा था तो Zora कुछ वक्त के लिए अपना मास्क उसे लगा देती है। वहीं बाहर दोनों का ही प्लान था कि अंदर से Zora और माया बाहर आएंगी, सो दोनों ही उनका बाहर आने का इंतजार करने लगते हैं। मगर माया इसके उलट अब छत पर जाने पर शूटिंग करना शुरू करती है।
तो दोनों को यहाँ से पीछे हटना ही पड़ता है। मगर यहाँ से टेस के पास एक और प्लान था और वो माया पर गोलियां चलाने लगती है। तो पीछे से लूकस भागकर छत पर जाता है। वहीं अंदर भी अब तक Oxygen लेवल नॉर्मल हो गया था, तो माइक Zora पर काबू पाने की सोचता है। वहीं बाहर टेस माया को बेवकूफ बना उसे शूटिंग रुकवाती है और पीछे से लूकस माया पर वार कर अब उसे बेहोश कर देता है, जिस बीच माया की एक टांग भी टूट गई थी। तो वहीं अंदर माइक भी रस्सियां खोल Zora पर अटैक कर देता है, मगर Zora खुद के बचाव के लिए उसकी गोलियों पर वार भी करती है, जिससे कि उसकी हालत और खराब होने लगी थी। हालांकि उसने Zora पर काबू पा ही लिया और अब वो उसे बांध देता है। वहीं बाहर से टेस टेप्स हटा अब खुद को अंदर अब खुद को अंदर आने को कहती है, जहां अंदर से माइक दरवाजे को खोलने जाता है, मगर उसे पासकोड तो पता ही नहीं था। वहीं उसका ज्यादा ही खून बह जाने से अब वो वहीं गिरकर मारा जाता है, जहां Zora रेडियो पर बताती है कि माइक वहीं मारा गया, वहीं उसने उसके हाथ भी बांध रखे हैं, तो वो भी अब गेट नहीं खोल सकती। जहां बाहर से माया, जिसका कि एक पैर टूट चुका था, अब वो उन दोनों को कहती है कि उसके पास पासकोड तो है, मगर इस अकेले कोड से बाहर से दरवाजा नहीं खोला जा सकता और उन्हें एक फिजिकल एक्सेस की भी चाहिए। वहीं वो उसके पास तो है नहीं, मगर एक फिजिकल की पांच महीने पहले उसका पति डेरियन लेकर निकला था और वो एक कब्रिस्तान में गया था, तो वे वहां जा ले सकते हैं। जहां से टेस अब लुकस को यहीं पर रहने का कहकर खुद माया के साथ उसी कब्रिस्तान में जाने लगती है, जहां जाते हुए माया उसे बता देती है कि कैसे उसके पति को पांच महीने पहले ही पता चला था कि bunker में सिर्फ दो ही महीने की Oxygen बची हुई है। अगर वे तीनों यहाँ रहे तो उस दिन जानबूझकर डेरियन हमेशा के लिए उन्हें छोड़कर चला गया ताकि वे दोनों जिंदा रह सके। वहीं ये सब उसने एक लेटर में लिखकर छोड़ा भी था, जो कि माया को उसके जाने के बाद मिला। वही अब कब्रिस्तान में पहुंच माया अपने पति डेरियन को वहीं मरा हुआ पाती है, यानी कि उसने यहाँ पहुंचकर खुद का मास्क हटा अपनी जान दे दी ताकि उसके ना होने से माया और Zora को और वक्त मिल जाए। अब माया को डेरियन के पास से वहीं फिजिकल की मिल चुकी थी, मगर अब उनके सामने एक और प्रॉब्लम आ खड़ी होती है, जहां उनकी कार बंद पड़ गई थी और अब उन्हें पैदल ही चलकर वापस से जाना होगा। मगर माया का तो एक पैर टूट चुका है, तो अब टेस उससे वादा करती है कि वो की के साथ पैदल अकेले ही वापस चली जाएगी और वहां से दूसरा Oxygen टैंक ले माया को यहाँ वापस लेने आएगी। अब माया के पास भी Oxygen कम ही बची थी, मगर अभी तो उसके पास टेस पर भरोसा करने के अलावा और कोई चारा ना था, तो वो उसे की दे ही देती है और टेस भागते हुए bunker की ओर निकल पड़ी थी, जहां उसी रास्ते में एक साइकिल भी मिलती है और उसी के सहारे अब वो फाइनली bunker में पहुंच ही जाती है और फाइनली अंदर घुस वो जारा को खोल देती है, जहां टेस जल्दी से माया को ले जाने को कहती है। मगर ल्यूकस गुस्से में था और वो कहता है कि पहले वो यहाँ का फिल्टर सिस्टम चेक करे, जिसके लिए कि उन्होंने इतनी ज्यादा मेहनत की थी, और तब तक वो उसे वापस नहीं जाने देगा।
वही टेस तो इस मशीन को देख हैरान थी और वो कहती है कि उसने इतनी कॉम्प्लेक्स मशीन कभी नहीं देखी और वो भी इसे नहीं समझ सकती। यहाँ Zora उसे पूछती भी है कि मगर उसने तो शुरू में कहा था कि वो उसके पिता डेरियन की कोवर्कर थी। सो टेस उसे सच्चाई बता ही देती है कि तब उसने झूठ बोला था और वो कोई इंजीनियर नहीं, बल्कि उसने डेरियन को कई बार अपने रेडियो पर सुना था और उसने पाया कि डेरियन ने एक फिल्टर सिस्टम बनाया है जिसे कि उसका bunker अच्छे से काम करता है और रेडियो पर ही उसने डेरियन के परिवार के नाम और उनके बारे में सुना। मगर अब वो पा रही है कि ये सिस्टम काफी ही कॉम्प्लेक्स है जो कि उसकी समझ के बाहर है और वो इसे अपने bunker में कॉपी नहीं कर पाएगी। अब ये सुनते ही कि टेस ये मशीन नहीं बना सकती, लूकस गुस्से में उसे गोली से मार देता है और कहता है कि अगर वो अपने bunker में ये मशीन नहीं बना सकते तो वो यहीं अकेला रुक इसी bunker में रहेगा। वहीं चूंकि उसे खुद भी इस मशीनरी को मेंटेन करना नहीं आता तो वो Zora से कहता है कि वो उसका साथ दे तो वो उसे कभी नहीं मारेगा। वहीं दूसरी ओर Maya अभी तक भी जिंदा थी और वो टेस के आने का इंतजार कर रही थी, जहां वो जमीन में देख भी पाती है कि वहाँ एक छोटा सा पौधा उगाया है, यानी कि अब इंसानों के खत्म होने से फिर से पृथ्वी पर oxygen वापस से जनरेट हो रही है, जिसे कि वो मास्क उतार फील भी करती है। मगर अभी वो इतनी नहीं हुई थी कि उसमें सांस लिया जा सके। मगर अब कम से कम उनके पास एक उम्मीद तो है कि कुछ बीस तीस सालों के बाद पृथ्वी फिर से नॉर्मल हो जाएगी। तो वही bunker में अब अलार्म बजने लगते हैं, यानी कि सिस्टम को बाहर जाकर रिपेयर करना होगा और लूकस इसके लिए Zora को बाहर भेजता है। वहीं उसने उसे सिर्फ दस मिनट की ही oxygen दी थी और अब जब Zora ऊपर जाती है तो देख पाती है कि उसकी माँ पहले से ही वहां पहुंच चुकी है और वो उसे बताने लगती है कि कैसे उसने वहां से वो कार स्टार्ट की। वहीं वो उसे माफी भी मांगती है जो उसने उसके पिता के लेटर के बारे में उसे छुपाया था कि वे जानबूझकर उन्हें बचाने के लिए मारे गए। अब Zora उन्हें माफ कर देती है। वहीं वो उसे बताती भी है कि कैसे लूकस ने टेस को मार डाला और वो अकेला ही इस bunker पर कब्जा करना चाहता है। तो यहाँ से दोनों ही मिलकर एक प्लान बनाते हैं और Zora बाहर ही मरने का नाटक कर लेट जाती है। वहीं अब जब बाहर लूकस उसे देखने आया ही था कि पीछे से Maya लूकस पर गोलियां चला और Zora उसे वहीं पर गिरा। अब वे उसे फिजिकल की छीन ही लेते हैं और जल्दी से bunker में घुसने लगते हैं। हालांकि लूकस भी उनके पीछे ही पहले रूम में घुस आया था, सो दोनों जल्दी से अगले रूम में चले जाते हैं। और चूंकि अब इस रूम में कुछ ज्यादा ही oxygen भर गई थी तो लूकस के वहां फायरिंग करते ही अब वहां आग लग जाती है और पूरा ही bunker उड़ जाता है, यानी कि अब दोनों के पास रहने को कोई जगह नहीं और दोनों को जान बचाने के लिए उस दूसरे bunker तक जाना पड़ता है जहां से टेस और लूकस आए थे। मगर वहां पहुंच अब इस bunker का भी गेट बंद था और दोनों वहीं गेट पर बेहोश हो जाते हैं। मगर अब जब उनकी आंख खुलती है तो वे देख पाते हैं कि उन्हें अंदर ले लिया गया था। वहीं Maya और Zora वहां का फिल्टर सिस्टम भी अपग्रेड कर उसे अपने bunker जैसा बनाने लगते हैं ताकि यहाँ कोई oxygen की कमी ना हो। वहीं वे समय के साथ और बीज बोना शुरू करते हैं ताकि पृथ्वी में oxygen और जल्दी से बढ़ाई जा सके। और इसी होपफुल एंडिंग के साथ अब ये कहानी यहीं खत्म हो जाती है। सो वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करते जाएं, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और भी ऐसी ही sci-fi वीडियोस के लिए। Thank you.